एक बार खरगोश और कच्छुए ने यह तै किया कि उनके बीच एक दोड़ होगी ताकि यह पता चल सके कि किसकी गती तेज है और कौन दोड़ को पहले समाप्त करेगा इसलिए उन दोनों ने अपनी दोड़ शुरू की खरगोश तेज दोड़ रहा था और कच्छुए धीरे धीरे चल रहा था खरगोश ठक गया और उसने सोचा कि कच्छुए बहुत धीरे चल रहा है तो मैं पेड के नीचे एक जपकी ले सकता हूँ कच्छुआ मुझे नहीं हरा सकता यह सोचकर खरगोश एक पेड़ के नीचे सो गया इस बीच कच्छुआ धीरे धीरे चल रहा था और उसने खरगोश को पार कर लिया धीरे धीरे आगे बढ़ा और वह अंतिम रेखा के निकट पहुंच गया अचानक खरगोश अपनी नीन से जागा और दौड में कच्छुए को खोजने लगा लेकिन उसने देखा कि कच्छुआ पहले ही दौड पूरी कर चुका है और यह देखकर वह बहुत दुखी हुआ इस कहानी से हमें यह सीक मिलती है कि हमें कभी भी अभीमान नहीं करना चाहिए